हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से Astroguru चैनल पर। मैं आप सभी के लिए आज weekly horoscope लेकर आया हूं, यानी साप्ताहिक राशिफल, और आज कवर करने वाला हूं 25 से लेकर के 31 मार्च तक के सप्ताह को। ये पूरा वीक आपके लिए कैसा रहने वाला है, इस पर टैरो की क्या गाइडेंस है, यही आज मैं कवर करूंगा। हर बार की तरह इस बार भी सभी राशियों के लिए टाइम स्टैम्प्स को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन दोनों जगह पोस्ट कर दिया गया है ताकि आपको सुविधा हो जाए। अपनी राशि की reading पर डायरेक्टली पहुंचने के लिए Time Stamp के ऊपर क्लिक कर दीजिए, वीडियो फास्ट फॉरवर्ड हो जाएगा और आप डायरेक्टली अपनी राशि की reading पर पहुंच जाएंगे। जो लोग आज मुझसे पहली बार जुड़े हैं उन सभी का मैं Astroguru चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन को भी प्रेस करिए, क्योंकि जब आप बेल आइकन प्रेस करते हैं तो नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर आनी शुरू हो जाती है। और मेरे रेगुलर व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स, आप सभी के सहयोग और प्यार के लिए बहुत बहुत आभार। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि मैं एक प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर, एक प्रोफेशनल टैरो रीडर भी हूं। तो आपकी स्क्रीन पर ये नंबर जो आ रहा है इसके ऊपर आप संपर्क कर सकते हैं अगर आपको अपने लिए एक पर्सनल tarot reading सेशन चाहिए या आप अपनी कुंडली मुझे दिखाना चाहते हैं। ये व्हाट्सअप नंबर है, तो इस पर आपको कॉल नहीं करना है, इस पर मैसेज करिए। मैसेज के थ्रू सारी इन्फॉर्मेशन मेरी टीम मेंबर आपको प्रोवाइड करेगी और आपकी हेल्प करेगी मेरे साथ आपके सेशन को बुक करने में। तो चलिए आज की reading को शुरू करते हैं और आपकी राशियों में मिलते हैं। हेलो मेष राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। मेष राशि आपके लिए 25 मार्च का जो दिन रहेगा ये कई सारे मामलों को मैनेज करने, रीऑर्गेनाइज करने, कुछ एक डैमेजेस को कंट्रोल करने, किसी प्रकार की समस्या को फिर से सुलझा ले जाने के लिए सपोर्टिव रहेगा। इस दिन आपकी क्रिएटिविटी काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस्ड रहेगी, इसलिए आप कई सारे क्रिएटिव कार्यों में इन्वॉल्व हो सकते हैं। आशातीत सफलता आपके कर्मों से किए गए कार्यों में आपको मिल जाएगी। जहाँ जहाँ मदद की ज़रूरत है, जहाँ जहाँ एडवाइस की ज़रूरत है, सिचुएशनली वो भी आपको मिलती रहेगी। ये दिन आपको 70% सपोर्ट करेगा आपकी लाइफ के सभी एस्पेक्ट में। 26 मार्च का दिन आर्थिक मामलों में प्रगतिकारी होगा। व्यापारिक मामलों में, जॉब से रिलेटेड मैटर्स में इस दिन आपके द्वारा सोची गई योजनाएं कारगर साबित होंगी, लिए गए निर्णय सही होंगे और आप सही तरीके से अपनी योजना को मूर्त रूप देने में सफल हो पाएंगे। चीज़ें आपके पक्ष में दिखती हैं। आप एक बुद्धिमान व्यक्ति रहेंगे इस दिन, या इस तरह से समझें कि इस दिन अपनी बुद्धिमत्ता का सही उपयोग और सदुपयोग करने में आप सक्षमता के साथ सफल रहेंगे। परिवार से संबंधित मामले हों या अपने प्रोफेशन से संबंधित, हर एक चीज़ में आप अच्छा बैलेंस बनाने में कामयाब रहेंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, सभी मामलों में ये दिन 100% सपोर्ट कर रहा है। 27 तारीख एक ऐसा दिन रहने वाला है जो बताता है कि आर्थिक मामलों में थोड़ी समस्या का सामना आपको करना पड़ेगा।
एक ऐसी सिचुएशन जहां आपको एक सडन नुकसान की स्थिति दिखाई दे या हो जाए की पॉसिबिलिटी है। जो भी ये डिस्टरबेंस है, इस डिस्टरबेंस का जो सॉल्यूशन है वो आपके डिस्टरबेंस वाले एरिया के आसपास ही है। जिस मामले में डिस्टरबेंस होगी फाइनेंशियल, वहीं आसपास में ही, मतलब जिसको कहते हैं कि आप अगर ऑब्जर्व करेंगे तो आपको सॉल्यूशन जल्दी मिल जाएगा। अगर आप ऑब्जर्व नहीं करेंगे, जिसकी संभावना ज़्यादा है कि इस दिन आप अपने आप में इतना दुखी हो जाएंगे कि ऑब्जर्व नहीं करेंगे, इसलिए आपको सॉल्यूशन मिलने में डिले हो जाएगा। अतः पैनिक होकर घबराकर कोई भी डिसीजन नहीं लीजिए, याद रखिए। ये दिन हालांकि आपको 50% सपोर्ट करेगा, लेकिन नेगेटिव 50% बहुत स्ट्रांग है, इसलिए सावधान रहिए। 28 मार्च का जो दिन है ये शेयरिंग केयरिंग का दिन है। आप अपने मन की बातें, अपने मन में जो आपके उद्गार हैं, जो आपकी फीलिंग्स हैं, वो दूसरों के साथ नहीं शेयर करिए, बल्कि जो फिजिकल चीज़ें हैं, हंसी मजाक कर लीजिए, खाना पीना शेयर कर लीजिए, घूम टहलाइए, ठीक है, बातें कर लीजिए, ये ठीक है, लेकिन गहरी फीलिंग्स नहीं शेयर करनी। बाकी सब चीज़ आप इस दिन शेयर कर सकते हैं, आपके लिए नुकसान नहीं है। कई बार आपकी गहरी फीलिंग्स जहां पर आप एक सपोर्ट चाहते हैं, जहां एक सिंपैथी चाहते हैं, वहां पर वो ना मिले, इसलिए आपके दुख के बढ़ने की पॉसिबिलिटी है। अतः ये नहीं करना चाहिए। अदरवाइज आपकी लाइफ के अलग अलग एस्पेक्ट में ये दिन 60% सपोर्ट करेगा और आपके व्यावसायिक मामलों में या आपके दिल से जुड़े हुए मामलों में, प्यार का मामला नहीं कह रहा हूँ, दिल से जुड़ा हुआ मामला, कई सारे मैटर्स होते हैं जो हमारे दिल से जुड़े होते हैं, उनमें आपको सफलता मिलेगी। <clears throat> 29 मार्च ये एक ऐसा दिन है जो कहता है साइमल्टेनियसली दो मैटर्स को आप मैनेज करने में कामयाब रहेंगे। ये दिन आपको ग्रोथ भी देगा, <clears throat> फाइनेंशियल इकोनॉमिकल ग्रोथ भी देगा, और इस दिन को आप इस तरह से इस्तेमाल करेंगे जब आप अपने नए विचारों पर और ज़्यादा ध्यान केंद्रित कर पाएँ और उन्हें सही प्लान में कन्वर्ट कर पाएँ। आर्थिक व्यापारिक मामलों में ये दिन बहुत बढ़िया है। Family matters, love relationship, partnership, इन सभी में ये दिन बहुत सपोर्ट कर रहा है और 80% का सपोर्ट बना के रखा हुआ है। 30 मार्च का दिन अच्छा और भाग्यकारी परिवर्तनों के साथ आपको सपोर्ट करता हुआ, कई मामले आपके लाइफ के जो पास्ट में इम्बैलेंस हुए थे उनको वापस बैलेंस करता हुआ रहेगा। ईश्वर की कृपा और अनुकंपा से आप अपने मार्ग पर जो भी कर रहे हैं, अपने लक्ष्य को प्राप्त करने की दिशा में जो भी प्रयास कर रहे हैं, उसमें आपको सफलता मिलेगी और भाग्यकारी परिस्थितियां आपके पक्ष में आएंगी। इसका मतलब है फॉर्चुनेटली चीज़ें आपको फेवर में अपने दिखेंगी, तो एक अपॉर्चुनिटी जैसी मिलेगी।
और वो बड़ी पॉजिटिव होगी और आपको समझ में आएगा कि इस अपॉर्चुनिटी को लेने का मतलब परफेक्ट विन, तो उसे लेना और आगे बढ़ना है। अदरवाइज ये दिन आपको प्रॉस्पेरिटी देगा, यश में वृद्धि करेगा, लाइफ के सभी एस्पेक्ट में 100% का सपोर्ट बनाकर रखेगा। 31 मार्च का दिन अच्छा नहीं है, चीज़ें आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं है और ये एक दिन की सिचुएशन है। अगला दिन देख रहा था, एक दिन की सिचुएशन है, 1 अप्रैल को चीज़ें वापस ठीक होंगी, इसलिए 31 तारीख को घबरा कर डिसीजन नहीं लेना, बस इतना ध्यान रखिएगा। एक छोटा सा परिवर्तन इस दिन होना है जो आपके कई सारे मामलों को बदलेगा और ये परिवर्तन आपके भविष्य को अच्छा करने में आपको मदद करेगा, इसलिए इस परिवर्तन को स्वीकार करिए। अदरवाइज किसी नए काम में न जुड़ें, जो पुराना काम चल रहा है, रूटीन वर्क चल रहा है, उसी को चलाएं। दूसरों को प्रॉमिस ना करें और दूसरों के मामलों में इन्वॉल्व ना हो। बाकी रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज किसी भी मामले पे 31 मार्च सपोर्ट नहीं कर रहा। तो मेष राशि, ये था आपका राशिफल 25 से 31 मार्च तक का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो वृषभ राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। वृषभ राशि आपके लिए यानी टॉरस, आपके लिए 25 मार्च का जो दिन है ये अच्छा है। सफलता प्राप्त करनी हो, किसी नए काम को शुरू करना हो, किसी नई योजना पर काम करना हो, किसी नई योजना को बनाना हो, किसी नए पार्टनरशिप में जाना हो, किसी पुराने काम को जो बहुप्रतीक्षित है, पिछले काफ़ी समय से अटका था, रुका था, परिस्थितियों में फंसा था, उसमें नई शुरुआत करनी है, उन सभी में ये दिन आपको पूरा सपोर्ट करेगा। ये दिन एक हाई एंड एनर्जी सोर्स की तरह है, लेकिन ये सोर्स एनर्जी का हाई एंड है, बड़ा एनर्जी सोर्स है। आपको तब पता चलेगा जब आप किसी काम में इन्वॉल्व होंगे। कैजुअल बैठे रहेंगे तो आपको बिल्कुल फील नहीं होगा। ये दिन ऐसा है जब ईश्वर की कृपा, अनुकंपा आप पे रहेगी, उनका सहयोग भी मिलेगा, लेकिन उसका, उसको प्राप्त करने से पहले आपको कार्य करना होगा। आप काम करते रहेंगे और ईश्वर का सहयोग मिल जाएगा। हालांकि ये दिन इस प्रकार का भी है जहां पर आप अपने शत्रुओं को नीचा दिखा पाएंगे या डोमिनेट कर पाएंगे, लेकिन उनसे डायरेक्ट झगड़ा करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी चीज़ें ठीक, अच्छी और लगभग 90% का सपोर्ट लाइफ के सभी एस्पेक्ट पर बना है। 26 मार्च का जो दिन है ये एक ऐसा दिन है जो कई सारे मामलों में आपके जीवन में सिचुएशन को पॉज कर देगा। पॉज मतलब थोड़ा रुक जाना, बहुत धीमे धीमे चलना या काम का न होते हुए प्रतीत होना। तो ये सारी सिचुएशन टेम्परेरी है, पहले ये समझ लें। आगे आने वाले भविष्य में ये सब हो जाएगा, यानी पॉजिटिवली आप सक्सेस पा, पा लेंगे, प्राप्त कर लेंगे। लेकिन प्रेजेंट में 26 मार्च को आपको ऐसा फील होगा कि चीज़ें आपके पक्ष में नहीं हैं और इस वजह से आप अचानक घबराहट में आकर कोई डिसीजन लेने का प्लान कर सकते हैं जो आपको सचमुच में नहीं लेना है, डिले कर देना है। भौतिक दृष्टि से ये दिन अच्छा नहीं है और बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता लाइफ के किसी भी एस्पेक्ट पर, लेकिन बिल्कुल न्यूट्रल है। सपोर्ट नहीं करता तो अपोज भी नहीं करता, न्यूट्रल बना है। हालांकि ये सपोर्ट करेगा 26 तारीख पूरी पूरी तरह 100% और वो भी सिर्फ स्पिरिचुअल मामलों पर। तो स्पिरिचुअल मामलों में आप अपने को इन्वॉल्व कर सकते हैं, धार्मिक पुस्तकें पढ़ें, मंदिर चले जाएं, भगवान का भजन कीर्तन करें, दिन अच्छा रहेगा। 27 मार्च का जो दिन रहने वाला है ये आने वाले भविष्य में वर्तमान में किए जाने वाले इन्वेस्टमेंट को दर्शाता है। आने वाले भविष्य के लिए वर्तमान में जो आप इन्वेस्टमेंट करेंगे उसको दर्शाता है। इसलिए सोच समझ कर लगाइए, जो लगाएंगे उसी का रिटर्न पाएंगे। नफरत बोएंगे तो नफरत मिलेगी। एक गहराई अपने रिलेशन में लाने के लिए आप कुछ प्रयास करेंगे तो भविष्य में उसका भी पॉजिटिव रिस्पॉन्स आपको मिलेगा। इसलिए अपनी बुद्धि, अपने विवेक से काम लीजिए। अगर ज़रूरत पड़े तो आप दूसरों की सलाह ले सकते हैं, लेकिन अक्षरशः नहीं मानना। अगली चीज़, फाइनेंशियल मामलों में भी आपको आपने जो अर्निंग की है और जो कर रहे हैं दोनों पर अपनी अवेयरनेस बना करके रखनी है, तभी आपको सही मार्ग समझ में आएगा कि आगे क्या करना है। बाकी चीज़ें ठीक आपके फेवर में, रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में 27 मार्च लगभग 70% का सपोर्ट बनाए हैं। 28 मार्च का दिन कहता है कि आप इस दिन अपने अंदर एक ऐसा उत्साह फील करेंगे जो आपको लगेगा कि बहुत लंबे समय से आपके अंदर था लेकिन थोड़ा छिपा दबा हुआ था। वो उत्साह बाहर आएगा। आप अपने टारगेट्स को एक बार फिर से चेक कर सकते हो या अपने टारगेट पर बढ़ जाओगे। एक बार आपके बढ़ने के बाद टारगेट की ओर आपके प्रयास सफल होने शुरू हो जाएंगे और आप कितनी भी मुश्किल आ जाए, कितनी भी बाधा आ जाए, सबका सामना करके आगे बढ़ जाएंगे और सक्सेसफुल हो जाएंगे। आपके हारने की जो वजह होगी वो होगी गिव अप कर देना, तो वो मत करिए। हालांकि 28 तारीख रिलेशन को लेके ज़्यादा सपोर्टिव नहीं है, इसलिए केवल 25% का सपोर्ट बना है। साथी की बात सुने, अपने पार्टनर को नीचा ना दिखाएं तो चीज़ें पॉजिटिव ज़्यादा रहेंगी। बाकी एजुकेशन और सोशल इमेज, इन सभी मामलों पे, इन दोनों मामलों पे 28 तारीख पूरा सपोर्ट दे रहा है। 29 मार्च का जो दिन रहने वाला है ये प्रॉस्पेरिटी को दिखाता है, आने वाले भविष्य की एक झांकी, जहां आप आने वाले समय में अगर अभी जैसे आपने कई सारे मामलों को ऑन द ट्रैक अपने जीवन में लाया है, ऐसे ही लाते चले गए तो आपकी सफलता सुनिश्चित आपको मिलती चली जाएगी। इस बात का ध्यान रखना है कि आप अपनी सफलता केवल अपने साथ सेलिब्रेट ना करें, उसके लिए अपने फैमिली के मेंबर्स को भी उत्तरदायी बनाएं या उनकी भी वाहवाही करें कि उनकी वजह से आपको ये सफलता मिली है। कई बार हमारे फैमिली मेंबर्स की जो सपोर्ट है वो हमें समझ में नहीं आता। आ, एक जजमेंट था किसी कोर्ट का, मैं उसको पढ़ रहा था, ayodhya का जजमेंट था, लखनऊ हाई कोर्ट का। तो उसमें जज साहब ने लिखा था शुरुआत में कि मैं मेरी पत्नी और मेरे बच्चों को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि मेरे देर रात तक काम करने और बहुत सारी किताबों को पढ़ने में जो समय गया, जिसकी वजह से मैं उनको समय नहीं दे पाया, उसको उन्होंने समझा, अन्यथा नहीं लिया, इसके लिए उनका धन्यवाद। कभी-कभी अपने परिवार को भी एक धन्यवाद हमें देना चाहिए, तो वो आपको इस दिन करना है 29 मार्च को, क्योंकि वो करेंगे तो फैमिली की एक पॉजिटिव वाइब आपके साथ कनेक्ट हो जाएगी। वो फैमिली की पॉजिटिव वाइब्स आपके फाइनेंशियल मैटर्स को, आपके इकोनॉमिकल मैटर्स को, आपके करियर को और फैमिली की हैप्पीनेस को इंक्रीज करने में मदद करेगी। 100% का सपोर्ट लाइफ के सभी एस्पेक्ट पर 29 मार्च को बना हुआ है। थर्टीएथ मार्च, 30 मार्च, द्विपक्षीय मामलों में साझेदारी बहुत अच्छी, प्रेमी प्रेमिकाओं के संबंध में और ज़्यादा गहराई और इमोशंस, पति पत्नी के रिलेशन में इम्प्रूवमेंट, सिचुएशन का एक लेवल ऊपर हो जाना, स्पिरिचुअलिटी से इंटरलिंक हो जाना, इसकी पॉसिबिलिटी। लेकिन अगर किसी भी मामले में, चाहे वो बिजनेस पार्टनर हो, फ्रेंड्स हो, पति पत्नी हो, प्रेमी प्रेमिका हो, अगर तीसरे की बात को इंटरफेयरिंग करने दिया गया तो चीज़ें खराब हो जाएंगी। इसलिए आपके रिलेशन में कोई कुछ भी कहे, भले वो आपके फैमिली मेंबर्स ही क्यों ना हो, कोई भी कुछ भी कहे, उसकी बात को सिरे से नकार दीजिए और अपने पर विश्वास करिए और अपने पार्टनर पर विश्वास करिए। इन चीज़ों के अलावा इस दिन आपका एक ऐसा मोड ऑन रहेगा जहां आप प्यार लुटाता चलूं वाली मेंटेलिटी में रहेंगे, जिसकी वजह से इमोशंस हाई हो जाएंगे। इस हाई इमोशन के साथ ना तो कोई बड़े डिसीजन लेना है, गोलगप्पे खाने का डिसीजन ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, छोटे मोटे डिसीजन ले लीजिए, बड़े डिसीजन नहीं लेने और किसी को प्रॉमिस नहीं करना, छोटा मोटा प्रॉमिस भी नहीं करना है ना, इसको ध्यान रखिएगा। ये दिन आपको 80% का सपोर्ट देता है लाइफ के सभी एस्पेक्ट पर। 31 मार्च बताता है कि आपके लिए सिचुएशन थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक हो सकती है, जहां आप अपने आप को अपने ही द्वारा बुने गए जाल में फंसा लें, अपने ही से क्रिएट की गई प्रॉब्लम में आप फंस जाएं, तो उसका सॉल्यूशन भी आपके पास होगा। इसलिए समझें, ऑब्जर्व करें और अपने भीतर खंगालें कि मुझे इस परिस्थिति से बाहर कैसे निकलना है। इसके अलावा कभी-कभी हमें हमारा गर्व एक ऐसी प्रॉब्लम में ले जाता है जिस प्रॉब्लम को हम नहीं समझ पाते। अगर किसी चीज़ को छोड़ दिया गया है, किसी चीज़ को हम छोड़ करके आगे आ गए हैं, तो बार-बार उस चीज़ की याद करना हमें दिखाता है कि हमने अभी भी उसको छोड़ा नहीं था।
ठीक है, एक उदाहरण के लिए अगर कोई सन्यासी कहे कि मैंने अपना परिवार घन, अपना परिवार धन, ये सारी चीज़ों को छोड़ दिया है, और वो बार बार कहे, तो फिर ऐसा सन्यासी बेकार हुआ, क्योंकि वो याद रखा गया है जो छोड़ दिया गया। छोड़ने का मतलब छोड़ दिया गया, बात खत्म हो गई। तो आपको भी ये समझना होगा कि अगर किसी मामले को आपने पीछे छोड़ दिया है तो छोड़ दिया है, छोड़ दिया तो छोड़ दिया, बात खत्म हो गई। अब उस पर विचार करने की ज़रूरत नहीं, उस पर दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं। अगर डैमेज ही हुआ है तो उस डैमेज को कंट्रोल करने की ज़रूरत नहीं। अनायास दूसरे लोगों पर विश्वास नहीं करें। 31 मार्च को तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और चीज़ों को धीरे धीरे ऑपरेट करें, सफलता मिल जाएगी। बाकी किसी नए काम को इस दिन ना शुरू करें तो बढ़िया रहेगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन केवल 20% का सपोर्ट करता है, लेकिन ये 20% उठाया जा सकता है, बढ़ाया जा सकता है, इसलिए ध्यान रखिएगा। तो वृषभ राशि, ये था आपका राशिफल 25 से लेकर 31 मार्च तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो मिथुन राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। मिथुन राशि आपके लिए 25 मार्च का दिन बढ़िया और भाग्यकारी और भाग्यशाली भी रहेगा। भाग्यकारी इस तरह से कि कई सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए आएंगी। मौका देखिए, अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ग्रैब करिए, अपना काम करिए और सफलता अर्जित करिए। भाग्यकारी इस तरह की आप जो योजना बनाएंगे, भाग्यवश उस योजना पर काम करके सफलता आपको मिल जाएगी। ये ऐसा है, इस दिन को इसी तरह से इस्तेमाल करें। आप अपने जिन भी क्षेत्रों में काम करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी, सफलता दिलाएगा। ये दिन ऐसा है। दूसरे लोगों के आइडिया पर काम नहीं करना, बस इतना ही ध्यान रखना है और कुछ नहीं। 100% का सपोर्ट बना है लाइफ के सभी एस्पेक्ट में। 26 मार्च का दिन कहता है कि कुछ बाधाओं का सामना करना पड़ेगा, चुनिंदा बाधाएं होंगी। चुनिंदा बाधाएं मतलब जानी पहचानी बाधाएं होंगी और उन जानी पहचानी सिचुएशंस, प्रॉब्लम्स, बाधाओं का सही तरीके से सामना करके सफलता की ओर आगे बढ़ना आपका कर्तव्य रहेगा और आपको करना चाहिए। कुछ लोग आपको अपोज करने की कोशिश कर सकते हैं, उनको इग्नोर करिए, अपने लक्ष्य पर आगे बढ़िए, सफलता आपको मिल जाएगी। ये दिन 70% आपको सपोर्ट करता है, लेकिन इस चीज़ को ध्यान रखिए कि अगर आपने प्रॉब्लम्स पर फोकस किया तो ये 70% पॉजिटिव की बजाय निगेटिव हो जाएगा। 27 मार्च का दिन कहता है कि आप पहले चीज़ तो आपका कोई काम पूरा हो जाए इसकी पॉसिबिलिटी बन रही है। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों में वैसे भी आपको सफलता मिल जाएगी। पारिवारिक मामलों में ये दिन सक्सेस दिखाता है, खुशियाँ आपके पास आएंगी इसको भी दिखाता है। आप लोगों को अप्रिशिएट भी करेंगे, लोग आपको अप्रिशिएट करेंगे और कई सारे मामलों में आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स सिचुएशन का, लोगों का, परिस्थितियों का, ईश्वर का मिले इसकी संभावना बन रही है। अगर ज़रूरत पड़े या आपको कोई समस्या ना हो तो 27 तारीख को ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने परिवार के साथ बिताएं, इसका बहुत पॉजिटिव इफ़ेक्ट आपको मिलेगा, क्योंकि फैमिली वाइब आपके लिए, फैमिली की जो पॉजिटिव एनर्जी है वो आपके लिए बहुत कारगर साबित होगी। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन सफलता दिखाता है 100% की। 28 मार्च का जो दिन है ये कहता है कि कई सारे मामले आपके ऑटो एडजस्ट होते जाएंगे, चीज़ें आपके पक्ष में मुड़ी रहेंगी और ईश्वर की अनुशंसा से और ईश्वर की कृपा से चीज़ें आपके लिए पॉजिटिव अप्रोच में बनी रहेंगी। आप बस अपने आप में संयम बनाए रखें, मोरल्स का साथ दें और बिल्कुल पक्षपात ना करें, चीज़ें आपके लिए अच्छी और बढ़िया बनी रहेंगी। कुछ एक मामलों को आप जिन्हें अपने पक्ष में लाना चाहते हैं उसको कर सकते हैं। दूसरे लोगों के बारे में जब तक समझ ना लें तब तक उनको जज ना करें। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में अप्रॉक्स 80% का सपोर्ट बना हुआ है। 29 मार्च का दिन कहता है कि जल्दबाजी इस दिन आपकी दुश्मन होगी और अगर आप जल्दबाजी ना करके अपने उमंग, अपने जोश, अपने पैशन को positively step by step use करते जाएंगे तो जैसा जैसा आप चाहेंगे वैसा वैसा आपको सफलता मिलेगी। ये दिन आपको बहुत ही पॉजिटिव सपोर्ट देता है जिसे आपको इस्तेमाल करना चाहिए। व्यापारिक मामले, जॉब से जुड़े मामले, फैमिली के मामले, सोशल मामले, इन सभी में ये जो दिन है आपको बहुत ज़्यादा सहयोग देगा और सफल होने में मदद भी करेगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन 80% का सपोर्ट बनाता है। 30 मार्च का दिन आपके लिए ऐसा रहेगा जब आपको थोड़ा सा सोच विचार या कल्पनाशीलता में ज़्यादा जाना पड़ेगा, लेकिन कल्पनाशीलता प्रोडक्टिव रहेगी, दकियानुसी नहीं रहेगी। इस प्रोडक्टिव थिंकिंग का नतीजा निकलेगा कि आप सही योजना बनाने में कामयाब हो जाएंगे और आगे बढ़ कर के सफल होने के लिए किए गए प्रयासों को सही तरीके से मूर्त रूप दे पाएंगे। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों में आपको सफलता मिलेगी, नए कार्य की शुरुआत कर सकते हैं। पारिवारिक आर्थिक मामलों में और अपने प्रोफेशनल मामलों में भी आपको इस दिन सफलता मिलेगी। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में यह दिन पूरा सपोर्ट बनाया हुआ है।
इकतीस तारीख एक ऐसा दिन है जो कहता है कि आप दूसरों की जितनी परवाह करेंगे लोग भी आपकी उतनी परवाह करेंगे। आप दूसरों को जितना देंगे लोग भी आपको उतना देंगे। लेकिन किसे आप दे रहे हैं और किसकी परवाह कर रहे हैं ये चुन करके करिएगा, हर किसी का नहीं, ठीक है। आप जाने समझे लोगों के साथ में अपने आ, एक तरह से दिल के तार जोड़ें, आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स उधर से भी मिलेगा। इन चीज़ों के अलावा अभी तक जो कुछ भी आपने अर्जित किया है वो आपको और ज़्यादा बल दे, शक्ति दे और आप अपने कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़ें, इसकी पॉसिबिलिटी है। इस दिन कुछ पुरानी घटनाओं को याद करके आपका मन दुखी हो सकता है, जिससे आपको बचना चाहिए। बाकी ये दिन अच्छा है, शेयरिंग केयरिंग बनी रहेगी और फ्रेंडली रिलेशंस भी इम्प्रूव होंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों पे यह दिन 60% का सपोर्ट देता है। तो मिथुन राशि, यह था आपका राशिफल 25 से 31 मार्च तक का। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो कर्क राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। कर्क राशि आपके लिए 25 मार्च का जो दिन रहने वाला है, द्विपक्षीय मामलों में सफलता दिखाता है, लेकिन थोड़ा डिले होकर, देर होकर के, तो उससे कोई परेशानी की बात नहीं है। आप अपने कार्य में बस बने रहें। इस दिन कुछ एक ऐसी योजनाएं आपके दिमाग में आ सकती हैं जिन पर आपको भी लगेगा कि कुछ ज़्यादा ही दूर की सोच ली। सोचिए, दूर की सोचिए, क्योंकि दूर की सोच करके, दूर की योजना बना करके थोड़ा समय लगाकर सफलता प्राप्त करना बिल्कुल भी गलत नहीं है, इसे करिए। अदरवाइज चीज़ें आपके फेवर में हैं, आपके सम्मान में वृद्धि होगी और लोग आपसे कई मामलों में प्रभावित और सहमत हो सकते हैं। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन 80% सपोर्ट दे रहा है। 26 मार्च का दिन कहता है कि आप एक योजना बनाकर अपने टारगेट को फिक्स करने में सफल होंगे, अगर अभी तक नहीं किया है तो। अन्यथा जो भी टारगेट आपने बनाया है उस पर काम करके सफल होने की दिशा में आपके द्वारा किए गए प्रयास सफल होंगे और कई मामले ऐसे जिसमें आप आगे बढ़ने की कोशिश भी करेंगे, लोग आपको अप्रिशिएट करेंगे, एडमायर करेंगे और कुछ एक मामलों में लोग आपको फॉलो भी कर सकते हैं। आपको सहयोग जो चाहिए वो समय-समय पर सिचुएशनली मिलता चला जाएगा और आप सक्सेस की ओर आगे बढ़ेंगे। एक छोटी सी चीज़ ध्यान रखिएगा कि इस दिन 26 मार्च को आप जिन कार्यों को हाथ में लेंगे उसे अंत तक छोड़ नहीं पाएंगे, तो सोच समझ के कार्य को उठाइएगा। बाकी relation, education, social image, business, property, job सभी मामलों में यह दिन 60% का सपोर्ट दे रहा है। 27 मार्च का दिन कहता है आप एक स्वप्नदर्शी व्यक्ति की तरह रहेंगे। स्वप्नदर्शी बहुत कुछ सोचता है, बहुत कुछ सपने देखता है, कर कुछ नहीं पाता।
इस वजह से आप किसी एक पर फोकस करिए और उस एक को अचीव करने की कोशिश करिए। एक पर फोकस और एक को अचीव करने के प्रयास में आपको आशातीत सफलता मिले इसकी पूरी संभावना है और आप अपनी क्षमता से बेहतर प्रदर्शन कर पाएँ, अपनी क्षमता से बेहतर कार्य करके अपनी सोच से ज़्यादा अचीव कर पाएँ, इसकी भी पॉसिबिलिटी बनी है। तो इस दिन को इस्तेमाल करिए। ये दिन हालांकि 70% का सपोर्ट करता है लाइफ के सभी एस्पेक्ट पर। 28 मार्च का दिन कहता है कि इस दिन आप काफ़ी पैश, पैशन में होंगे, जोश में होंगे, एक उमंग आपके अंदर रहेगी और इसकी वजह से आप जल्दी जल्दी चीज़ों को हासिल करना चाहेंगे, जल्दी जल्दी खुद को साबित करना चाहेंगे और दूसरों की परवाह बिल्कुल नहीं करेंगे। यहाँ आपको इस बात के लिए अपने आप को समझाना होगा कि आप किसी की परवाह करें या ना करें, अपनी परवाह करिए, क्योंकि इस दिन आप जितनी ज़्यादा अपनी परवाह करेंगे आपसे दूसरों का नुकसान उतना नहीं होगा। अपनी परवाह करिए। टारगेट को अचीव करने के लिए ये दिन बहुत अच्छा है। नए काम शुरू कर सकते हैं, आप किसी योजना पर नया कार्य कर सकते हैं या योजना को मोड़ करके सफलता अर्जित कर सकते हैं। लेकिन इस दिन आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आप जानबूझकर किसी का नुकसान ना करें। आपका मन 28 तारीख को अपने साथी को कंट्रोल करने का होगा, इस वजह से रिलेशनशिप में यह दिन केवल 30% का सपोर्ट देता है, जबकि लाइफ के बाकी अदर एस्पेक्ट्स पर यह सपोर्ट सिस्टम 80% तक रहेगा। 29 मार्च का दिन कहता है कि मन आपका उदास रहेगा और इस उदासी का कारण होगा कि आपने उदासी को चुन लिया है, इसलिए अपने चुनाव से इतर देखने की कोशिश करिए, ऑब्जर्व करिए, कहीं आप निगेटिव पहलू ही तो नहीं देख रहे। अगर आप नकारात्मक पक्ष को ही देख रहे हैं तो अपने मन को चेंज करने की ज़रूरत, अपने जो आपका पॉइंट ऑफ फोकस है उसे बदलने की ज़रूरत है। ठीक, घुमाइए अपने पॉइंट ऑफ फोकस को। इस दिन आप एक बार जब पॉजिटिविटी को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि आपके जीवन में निगेटिविटी को आपने ही हावी कर रखा था, उसे हावी होने की ज़रूरत नहीं है। और इस दिन आपके लिए चीज़ें 50-50 रहेंगी, 50% पॉजिटिव 50% नेगेटिव। और ये 50-50 सिचुएशन जो आपके जीवन में एनर्जी वाइज रहेगी, हालांकि 50-50 बहुत अच्छा होता है, यिन यांग एनर्जी पॉजिटिव नेगेटिव दोनों को 50-50 होना चाहिए, लेकिन ये 50-50 अलग है। ये निगेटिविटी अपने आप को 100 करने की कोशिश करेगी और पॉजिटिविटी भी खुद को 100 करेगी। लेकिन हम इंसानों की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है हमारा अपना दिमाग। इस दुनिया में हम इंसानों का अगर कोई दुश्मन है तो वो हमारा खुद का ब्रेन है। हम अपने दिमाग से ही हारते हैं और हमारे दिमाग का जो डिफ़ॉल्ट फंक्शन है वो निगेटिव थिंकिंग में है, इसलिए निगेटिविटी के निगेटिविटी के इंक्रीज होने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। तो अतः खींच करके जोर लगाकर पॉजिटिविटी को लाइए और पूरी निगेटिविटी खत्म, आप जो चाहते हैं वो इस दिन मिल जाएगा। अच्छा जी, अब बात करते हैं 30 तारीख की।
जो आपने पास्ट में किया है पॉजिटिव, उसका रिजल्ट आपको पॉजिटिव देखने को मिल जाएगा। जो आपने पास्ट में निगेटिव किया है उसका रिजल्ट निगेटिव देखने को मिल जाएगा, क्योंकि चीज़ें वैसे ही काम करेंगी। तो यहाँ पर एक अचीवमेंट दिखती है, पॉजिटिव भी और निगेटिव भी। सवाल यह है कि आपने पास्ट में क्या किया था। इसके अलावा आपको एक अच्छे समाचार मिलने की उम्मीद है। ये खबर जो आपको मिल सकती है ये पॉजिटिव रहेगी, आपके फ्यूचर के लिए काफ़ी हेल्पफुल भी रह सकती है, तो आपको इस पर ध्यान देना चाहिए। आप क्या कर रहे हैं, कितना कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं, इस पर आपकी पकड़ होनी चाहिए। अगर आपकी पकड़ सही है, ऐसा नहीं होना चाहिए ना कि आप कुछ कर रहे हैं और आपने क्या किया, या फला पर्सन ने मुझे ये सजेस्ट किया था, तो आपकी पकड़ कुछ नहीं है, दो बेकार आपकी दो कौड़ी की पकड़ है, तो उस पर आपको सफलता नहीं मिलेगी। आपकी पकड़ होनी चाहिए सिचुएशंस पर, आप चाहे जो कर रहे हैं। अगर ऐसा है तो फिर 90% सपोर्ट आपकी ओर है, और अगर ऐसा नहीं है तो 10% है। 31 मार्च कहता है दुविधाजनक स्थिति का सामना करेंगे, इधर उधर किधर। तो इधर उधर वाले स्थिति में आप एक को चुनिए जो नैतिकता कहती है, जो मोरल ग्राउंड्स कहता है। अगर हम मोरल की बात करें, मोरल क्या है, हमें अच्छाई चुननी चाहिए या बुराई, तो सब कहेंगे कि मोरल तो कहता है अच्छाई को चुनिए, ठीक है। लेकिन कभी-कभी मोरल, मोरल कुछ बुरी चीज़ों को प्रायोरिटी दे सकता है अच्छाई के ऊपर। किसी की जान बचानी हो और जान बचाने के लिए झूठ बोलना हो, तो झूठ बोलना तो मोरल नहीं है, सच बोलना मोरल है, लेकिन सच बोलेंगे तो उसकी जान जाएगी। तो यहाँ मोरल क्या है, मोरल चेंज हो जाएगा, नैतिकता परिवर्तित होगी। नैतिकता अब क्या कहती है, नैतिकता कहती झूठ बोलो, फिर नैतिकता कहेगी झूठ बोलो। क्यों? क्योंकि नैतिकता का अर्थ सच या झूठ नहीं है, अच्छा या बुरा नहीं है। कभी-कभी बुरे को समाप्त करने के लिए थोड़ा बुरा बनना पड़ता है, ठीक है। तो आपको नैतिकता का पालन करना है 31 मार्च को, ये याद रखिएगा। नैतिकता जिस ओर झुकती उस ओर झुकिए। इन चीज़ों के अलावा इस दिन ऐसे चैलेंजेस भी आपको मिलेंगे जिनका सामना करके आपके अंदर गर्व की भावना आएगी और लोग आपकी तारीफ करते नहीं थकेंगे। कुछ अचीव करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये दिन सपोर्टिव है, यात्रा के योग भी बने हुए हैं। बाकी रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में 70% से 100% तक का सपोर्ट बना है। तो कर्क राशि, यह था आपका राशिफल 25 से 31 मार्च तक का। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye.
हेलो सिंह राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। सिंह राशि आपके लिए 25 मार्च का दिन अच्छा नहीं रहेगा। दूसरों पर भरोसा मत करिए और दूसरों की कही बातों पर बिल्कुल चलिए भी मत और उनकी एडवाइस को तो लेना नहीं है। बड़े लीगल मामलों को टाल दीजिए, रुपए पैसे के बड़े लेन देन को भी टाल देंगे तो अच्छा रहेगा। ज़्यादातर अपने मामले अपने पास रखें और आपके मन में कोई भी नकारात्मकता है तो उसे दूसरों से शेयर करने से बचें। ये दिन अच्छा नहीं है, सपोर्ट सिस्टम बिल्कुल आपको सपोर्ट नहीं दे रहा है, इसलिए इस दिन को शांतिपूर्वक गुजर जाने दें। जो डेली रूटीन के आपके कार्य हैं बस उतना ही करें, उतना ही कंप्लीट करने पर फोकस करिए। 26 मार्च अब विपरीत हो गया, चीज़ें बिल्कुल यू टर्न होकर के बढ़िया हो गई और अच्छा हो गया। और 26 मार्च को आप अपने 25 मार्च की समस्याओं से भी ओवरकम कर जाएंगे। इस दिन आपके द्वारा लिए गए फैसले सही होंगे। आपके परिवार में खुशियां आ सकती हैं, पारिवारिक वातावरण सौहार्दपूर्ण बना रहेगा। एक उत्सव की तैयारी या उत्सव में शामिल होने की संभावना हो सकती है। हालांकि व्यापारिक आर्थिक मामलों में ये दिन सफलतादायक है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में 60% का सपोर्ट बना है। 27 मार्च का दिन कहता है एक नई ऊर्जा के साथ, एक नए जोश और एक नई उमंग के साथ आप कुछ नया करने के लिए दृढ़ प्रतिज्ञ हो सकते हैं। और इस दिन आप एक ऐसी योजना पर अपने आप को आगे ला सकते हैं जिस योजना पर काम करके आप आगे आने वाले भविष्य में अपने कई सारे मामलों को सेट कर दें और आपके लिए ये बेनिफिशियरी रहे। इन सब की संभावनाएं पॉजिटिविटी में हैं और ईश्वर का सपोर्ट भी आपको मिलेगा एक बार आप काम शुरू करते हैं तो। इन चीज़ों के अलावा ध्यान रखिए, अगर आपके पास कोई योजना पहले से है तो उसमें अचानक बदलाव करने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सोच विचार ज़्यादा करना पड़ेगा। बाकी चीज़ें ठीक, लगभग 90% का सपोर्ट लाइफ के सभी एस्पेक्ट पर बना है। 28 मार्च ट्रायंगुलर सिचुएशंस आपके फेवर में हैं, हालांकि लेकिन उसके बावजूद आपको अपने प्रेम त्रिकोण संबंधों में अगर कहीं ऐसा है, अगर कोई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है तो उसमें सावधान रहना है, और नहीं है तो ठीक है, फिर कूल रहिए, कोई दिक्कत नहीं। व्यापारिक मामलों में ये दिन सफलता दिखाता है, पारिवारिक मामलों में भी पॉजिटिविटी दिखाता है, लव रिलेशन में भी ये दिन पॉजिटिविटी दिखाता है, लेकिन साथ साथ कहता है थोड़ी दूर की देखिए, पॉइंट ऑफ व्यू आपका जो है या फोकस आपका जो है उसे थोड़ा दूर कर दीजिए और सोचिए आने वाले भविष्य के बारे में कि 2 साल, 3 साल, 5 साल बाद की स्थिति को आप कैसे मैनेज करेंगे, क्या और आपको चाहिए कि आप सही ऑपरेट कर सकें। और अगर आप एक योजना बना लेते हैं तो उस पर काम करके भविष्य में सफलता पाना आसान होगा। ये दिन 70% सपोर्ट करेगा आपके जीवन के सभी पहलुओं पर।
अब बात करते हैं 29 की। डैमेज कंट्रोल करने के लिए ये बढ़िया दिन है। किसी भी प्रकार के नुकसान को भरपाई करने के लिए, कुछ रिपेयर करने के लिए दिन बहुत अच्छा है। अगर आपको कोई सलाह चाहिए या मदद चाहिए तो अनायास ये आपको मिल जाएगी। इसलिए ईश्वर के प्रति श्रद्धावान होना और कृतज्ञ होना आपके लिए ज़रूरी है और बनता भी है। इस दिन आप अपने आप में काफ़ी क्रिएटिव पर्सन रहेंगे, जिसकी वजह से आपके दिमाग में बहुत सारे विचार आएंगे। हर विचार को दूसरे से बताना नहीं है, ठीक है, सब मत बताइए। जहाँ ज़रूरत पड़े वहाँ अपने विचार रखें या दिखाएं या बताएं, जहाँ ज़रूरत नहीं है वहाँ ये ना करें। बाकी रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन आपको 70% तक सपोर्ट देगा। 30 मार्च का दिन कहता है कि आपके ऊपर ईश्वर की कृपा और अनुकंपा बनी रहेगी और अकॉर्डिंगली चीज़ें आपके पक्ष में मुड़ी रहेंगी। आप अपने ज्ञान को बढ़ाना चाहते हैं तो 30 मार्च बहुत अच्छा दिन है। आ, कुछ गहरे गंभीर विषयों का अध्ययन किया जा सकता है। अच्छाई और बुराई में आपको हमेशा अच्छाई को चुनना है और बुराई को बिल्कुल भी नहीं चुनना, याद रखिएगा। इस दिन आपके मन में काफ़ी सारे इमोशंस आ सकते हैं, लेकिन 30 तारीख को अपने इमोशंस के बेसिस पर कोई डिसीजन नहीं लेना, ये भी याद रखिएगा। बाकी चीज़ें ठीक हैं, रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सपोर्ट पूरा पूरा बना है, लेकिन छोटे मोटे प्रिकॉशंस को मानना पड़ेगा। 31 मार्च का दिन जो है कहता है प्रॉस्पेरिटी आपको आएगी और चीज़ें आपके पक्ष में मुड़ी रहेंगी। पारिवारिक समस्याओं का समाधान होना, परिवार की परिवार की ग्रोथ होना, इकोनॉमिकल और फाइनेंशियल ग्रोथ होने की पॉसिबिलिटी बनना, परिवार में ओल्ड मेंबर्स के हेल्थ में और इम्प्रूवमेंट आने की पॉसिबिलिटी इस दिन बनी है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में 31 तारीख 100% का सपोर्ट बनाता है। तो सिंह राशि, ये था आपका राशिफल 25 से 31 मार्च तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो कन्या राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। कन्या राशि आपके लिए 25 मार्च का जो दिन है ये आगे बढ़ने, सफलता प्राप्त करने के उद्देश्य की पूर्ति के लिए बढ़िया है। नए काम को शुरू कर सकते हैं, नए टारगेट बना सकते हैं। एक यात्रा के योग हैं, व्यापारिक आर्थिक यात्रा भी हो सकती है। वाहन सुख मिलने के भी संयोग बन रहे हैं। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में यह दिन पूरा सपोर्ट देता है। 26 मार्च का जो दिन है ये बताता है कि इस दिन आपको थोड़ा संयम का परिचय देना चाहिए, जल्दबाजी से अपने आप को बचाना चाहिए, क्योंकि इस दिन आप जो कुछ भी चाहते हैं उसके लिए अभी आपकी और परिपक्वता की ज़रूरत पड़ेगी। इसलिए घबराहट या जल्दबाजी में आकर डिसीजन नहीं लेना है, याद रखें। और दूसरों की बातों में आकर तो बिल्कुल भी नहीं। ये दिन सोशल मामलों में आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम दे सकता है, बाकी एजुकेशन और रिलेशन के मामले में ये दिन पूरा सपोर्ट दे रहा है।
27 मार्च का दिन कहता है कि आप आने वाले भविष्य को ध्यान में रखकर एक नई योजना बनानी शुरू कर सकते हैं। इस योजना पर आपको भविष्य में काम करना है, इसलिए वर्तमान में योजना बनाइए और उसकी बारीकियों की जांच करके काट छांट करते रहिए। अदरवाइज ये दिन एक दो चीज़ें दिखाता है। पहला, कुछ अपॉर्चुनिटीज़ का प्राप्त होना, जिन्हें समय पर आपको सिर्फ पकड़ना है, उस पर काम अभी नहीं करना है, सिर्फ हाथ में आ जाएं, उस पर भविष्य में काम किया जा सकता है और सफलता अर्जित की जा सकती है। और दूसरा कि इस दिन आप लालच में आकर के कई सारे मामलों को बिगाड़ सकते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप किसी भी तरह के लालच में ना आएँ। बाकी रिलेशन, एजुकेशन, इन दोनों मामलों पे दिन अच्छा है, लेकिन सोशल इमेज के मामले में सावधान रहिए। 28 मार्च, 28 मार्च एक ऐसा दिन है जो आपके यश में, सम्मान में वृद्धि करेगा। लोग आपकी पुरानी घटनाओं और बातों को याद करके आपको अप्रिशिएट कर सकते हैं और इस दिन आप जिन कार्यों को हाथ में लेंगे उसमें आपको सफलता भी मिलेगी। अहंकार में नहीं आना है क्योंकि ईगो ही आपका दुश्मन है। बाकी बिल्कुल बढ़िया 28 तारीख आपके लिए है और ये दिन आपको काफ़ी ज़्यादा मनोरंजक और आनंदपूर्ण भी लगेगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में 28 तारीख 100% का सपोर्ट दे रहा है। 29 मार्च का जो दिन है ये आपके यश में और वृद्धि करेगा, सोशल इमेज, सोशल पकड़ को आपकी और अच्छी कर देगा और आप समझ पाएंगे कि अब आपको वर्तमान में क्या करना और क्या नहीं करना है और अपनी सोच के अकॉर्डिंग चलिए, दूसरे लोगों के अकॉर्डिंग बिल्कुल भी नहीं चलना है। इस दिन आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि अगर आप कोई व्यापारिक निर्णय लेते हैं तो उसका प्रभाव आपके व्यापार के साथ-साथ आपके पूरे जीवन पर पड़ेगा, इसलिए थोड़ा रुक कर निर्णय लेना सही होगा। और इस दिन आप एक डिसीजन लेने में पूरी तरह से 100% कामयाब रहेंगे। कई बार डिसीजन और परसेप्शन में फ़र्क होता है, इसको समझें। हमें कुछ फील हो रहा होता है, वही डिसीजन नहीं है हमारा। डिसीजन तो तब होता है जब हम हर पहलू को अपने दिमाग में समझें और अकॉर्डिंगली निर्णय लें कि अब क्या होना चाहिए, वो डिसीजन है, उसके साथ जाइए। अच्छा जी, अब बात करते हैं 30 तारीख की। एक परिवर्तन के योग दिखाता है ईश्वर की कृपा अनुकंपा आपके ऊपर, और ईश्वर आपके जीवन में छोटे से एक परिवर्तन को भेजते हैं जो आपको काफ़ी हद तक प्रफुल्लित कर देगा या आपको ये बहुत न्यूट्रल फील होगा। इस दिन आपके द्वारा एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट की जा सकती है जहां आप अपने आप को प्रॉब्लम में फंसाएं, इसलिए कूल रहें, शांत रहें और जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। इस दिन अगर आप किसी की मदद नहीं कर सकते तो उसमें एकदम हैरान और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस दिन आपको अपनी मदद स्वयं करनी है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन पूरा सपोर्ट दे रहा है।
31 मार्च का जो दिन रहेगा ये द्विपक्षीय मामलों में सहयोग देता है, सुविधाजनक स्थिति को बनाता है, दिखाता है। ईश्वर की कृपा और अनुकंपा आपके ऊपर बनी हुई है और आपके अपने रिलेशनशिप में एक स्पिरिचुअल फीलिंग्स आनी शुरू हो जाए इसकी संभावना भी दर्शाता है। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय थोड़ा सा भावुक ज़्यादा हो सकते हैं, इस वजह से नहीं लेना है, डिसीजन को पेंडिंग करिए, किसी भी प्रॉमिस को मत करिए। बाकी चीज़ें ठीक हैं, आपके फेवर में है। और हाँ, बिजनेस पार्टनर हो या लव पार्टनर, इनके बीच में कोई थर्ड पर्सन ही प्रॉब्लम को क्रिएट कर सकता है, इसलिए वो जो भी थर्ड पर्सन हो, चाहे वो फ्रेंड्स हों या फैमिली फैमिली मेम्बर्स हों, उन सभी को आपको निगलेक्ट करके आगे बढ़ जाना है। लगभग 80% का सपोर्ट बना है आपकी लाइफ के हर एस्पेक्ट में 31 मार्च को। तो कन्या राशि, ये था आपका राशिफल 25 से 31 मार्च तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय। हेलो तुला राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। तुला राशि आपके लिए 25 मार्च का जो दिन रहने वाला है ये संतुलन को स्थापित करने का है। आप जिन परिस्थितियों में, जिन चीज़ों में सिचुएशन को बैलेंस करने की कोशिश करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। हालांकि ये दिन आपको ईश्वर का सपोर्ट भी देगा और कई सारे मामले आपके ऑटो बैलेंस भी हो जाएंगे। भाग्यकारी परिवर्तनों का दिन रहेगा, चीज़ें फॉर्चुनेटली आपके फेवर में आएंगी, आपके यश में वृद्धि होगी। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी मामलों में ये दिन पूरा पॉजिटिव और सपोर्टिव बना हुआ है। 26 मार्च जो दिन है ये आपके कार्य क्षेत्र में आपके द्वारा सोचे गए, निर्णय लिए गए मामलों के अकॉर्डिंग आपको सफलता दिलाएगा। जिन मामलों को आप हाथ में लेंगे उसमें भी आपको सफलता मिलेगी। आपके सोशल इमेज में और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आए इसकी पॉसिबिलिटी है। अगर किसी तरह का सोशल मीडिया पर आप कोई काम करते हैं तो उसमें भी आपको आशातीत सफलता मिलेगी। लोगों को मैनिपुलेट करके अपने पक्ष में लाना या इस्तेमाल करना इस दिन आपके लिए आसान होगा। कई सारे काम आपके स्वतः सहज हो जाएंगे जिसका आपको बेनिफिट मिलेगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी मामलों में ये दिन फुल सपोर्ट बनाए हुए है। 27 मार्च का दिन आपके मन में अनायास के डर और जिज्ञासा दोनों को ले आएगा, जिसकी वजह से आप भविष्य में होने वाली उन घटनाओं को जो सचमुच नहीं होने जा रही जा रही पहले से परसेप्ट करेंगे और अपने परसेप्शन में फंसकर गलत निर्णय लेकर गलत काम करके या गलत दिशा में आगे बढ़ करके असफल हो जाएंगे। तो अपने माइंड में परसेप्शन मत बनाइए, जो जैसा है उसे वैसा करिए, सिचुएशन को देखिए, अकॉर्डिंगली काम करिए, सफलता मिलेगी। अगर कोई प्लान है तो उस प्लान पर काम करिए, सफलता मिलेगी। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन 90% सपोर्टिव है, लेकिन अगर आप अपने मन से, अपने दिमाग से हार गए तो फिर आपको नुकसान हो सकता है।
28 मार्च ये एक ऐसा दिन है जो आपकी प्रॉस्पेरिटी को और बढ़ाएगा, इम्प्रूवमेंट देगा, आपके यश में वृद्धि कराएगा। व्यापारिक आर्थिक मामलों में आपके लिए न सिर्फ सपोर्टिव है बल्कि आपके डिसीजंस के बेसिस पर आपको सफलता प्राप्त हो इसकी भी संभावनाओं को दर्शाता है। रुके हुए धन के आपकी ओर आने और आर्थिक स्थिति के और सुदृढ़ होने की पॉसिबिलिटी को दिखाता है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में फुल सपोर्ट बनाए है। 29 मार्च का जो दिन रहेगा ये कहता है नए काम को शुरू करने की दृष्टि से ये दिन बहुत अच्छा है। किसी भी काम की शुरुआत करते हैं या किसी रुके हुए काम को फिर शुरू करते हैं या एक साथ कई सारे मामलों को मैनेज करते हैं तो ये सब साइमल्टेनियसली मैनेज भी हो जाएगा, आपके लिए अच्छा भी रहेगा। अपने आप को किसी पोजीशन पर पहुंचाने के लिए अगर प्रयासरत हैं तो उसमें भी आपको सफलता मिलेगी। इस दिन आप अपने काम को शांति से करें, दूसरों की परवाह ना करें, आपको सफलता मिलेगी और ईश्वर का सहयोग भी मिलेगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी मामलों में 29 मार्च आपको लगभग 90% का सपोर्ट देगा। 30 मार्च का दिन तुला राशि अच्छा और आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव है। ये दिन आपको कैजुअली चीज़ों को पॉजिटिवली आपके फेवर में रखने में मदद करेगा और आप जिस तरह से चीज़ों को मैनेज करना चाहते हैं अकॉर्डिंगली मैनेज होती जाएंगी। लोग आपको अप्रिशिएट करेंगे, एडमायर करेंगे, आपकी प्रशंसा करेंगे। आप सही डिसीजन लेकर सही फैसलों के साथ आगे बढ़ करके सफलताएं अर्जित करेंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में ये दिन 100% सपोर्ट बनाए हैं। 31 मार्च का जो दिन है ये भी 100% के सपोर्ट पर ही है। इस दिन भी ईश्वर की कृपा आपके ऊपर है। आप पॉजिटिवली चीज़ों को समझने में, ऑब्जर्व करने में कामयाब रहेंगे। कुछ अगर लर्निंग करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो उसके लिए दिन बढ़िया है। मन आपका हालांकि इमोशनल रहेगा, लेकिन आप इमोशनल फूल वाले डिसीजन कतई नहीं लेंगे <clears throat> जो अच्छी चीज़ है। और आपके द्वारा सोच समझकर लिए गए निर्णयों के बेसिस पर आपका दिन काफ़ी फ़ायदेमंद और आपके लिए फ्रूटफुल होगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में 31 तारीख 100% का सपोर्ट बनाया है। तो तुला राशि, ये था आपका राशिफल 25 से 31 मार्च तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो वृश्चिक राशि यानी स्कॉर्पियो, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। 25 मार्च का दिन आपके लिए टू वे सिचुएशंस को मैनेज करने में काफ़ी सपोर्टिव रहेगा। आपके मन में कई सारे विचार आ सकते हैं, लेकिन वो विचार जो आपको किसी एक पहलू से दूसरे पहलू पर ले जाता है वही काम का होगा, उसी पर आपको काम करना है, सफलता मिल जाएगी।
आर्थिक प्रगति को लेकर के, फाइनेंशियल ग्रोथ को लेकर के आपके जो आइडियाज़ होंगे या आपके जो प्लान्स होंगे उस पर काम करके सफलता अर्जित कर सकते हैं। चीज़ें आपके फ़ायदेमंद, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेंगी और अच्छी रहेंगी। और साथ ही साथ में किसी भी मामलों में दो सिचुएशंस को एक साथ मैनेज करना इस दिन आपके लिए पॉसिबल रहेगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में अप्रॉक्स 80% का सपोर्ट बना है। 26 मार्च आपके लिए बढ़िया दिन नहीं है और इस दिन आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि कोई बड़े निर्णय ना लें, गंभीर फैसले ना करें, क्योंकि चीज़ें एक दिन के लिए आपको पैनिक सिचुएशन में डाल सकती हैं और इस वजह से आपको अपने ऊपर भी ध्यान रखना चाहिए। ग्रेसफुली इस दिन जो कुछ भी निगेटिविटी आती है उसका सामना करें, किसी नए काम को ना शुरू करें, बस डेली रूटीन पर बने रहें। ये दिन सपोर्ट नहीं कर रहा किसी भी एस्पेक्ट पर लाइफ के। 27 मार्च का दिन वापस चीज़ों को अच्छा ले आएगा और आपको ईश्वर की कृपा के या उनके छत्र छाया के अंदर ले आएगा, जिसकी वजह से पॉजिटिवली आपके कई सारे रुके हुए काम शुरू हो जाएंगे या रुकी हुई गाड़ी चल पड़ेगी। इस दिन आप अपने आप में एक सहयोग वाली फीलिंग को फील करेंगे और लोगों की मदद करना अपना कर्तव्य समझेंगे। आपको ईगो में नहीं आना है, ये दिन पूरा सपोर्ट आपको करेगा और दूसरे लोग भी आपके कार्यों में सपोर्ट कर सकते हैं आपको सफल होने के लिए। 28 मार्च का दिन कहता है छोटे मोटे रिस्क लेकर आगे बढ़ने की दिशा में किए गए कार्यों में आपको सफलता मिलेगी। ईश्वर की कृपा अनुकंपा आप पर बनी है और आपका उनके प्रति जो श्रद्धा है वो आपके लिए टू वे सिचुएशंस को फेवर में लाने में मदद करेगी। इस दिन आपका अपने कॉन्फिडेंस के साथ में आगे बढ़ना और ईश्वर पर श्रद्धा रखना, बनाए रखना दोनों ही आवश्यक है, क्योंकि इन्हीं दोनों के बलबूते आप सफल हो पाएंगे। चीज़ें आपके पक्ष में हैं। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन पूरा सपोर्ट कर रहा है। 29 मार्च का जो दिन है ये कहता है आप सिचुएशन को समझ नहीं पाएंगे और गलत ऑब्जर्व करने की वजह से एक्शन नहीं ले पाएंगे। इस दिन आप काफ़ी कंजूस प्रवृत्ति के हो सकते हैं। सिर्फ पैसों के मामले में नहीं, सोच में भी आपकी थोड़ी कंजूसी आ सकती है, जहां आप मामले को ऑब्जर्व ही ना करना चाहें, सुनना ही ना चाहें, सोचना ही ना चाहें, तो इस मेंटेलिटी से आपको बाहर आना होगा। इस दिन आप अपने आप को जितना कैपेबिलिटी के साथ इस्तेमाल कर पाएंगे उतनी आपको सफलता मिलेगी। अपनी कैपेबिलिटी में अगर आप पीछे आ जाते हैं तो फिर असफलता ही मिलेगी। हालांकि ये दिन आपको 40% का सपोर्ट करता है, लेकिन समझदारी से काम करेंगे तो ये 40% इंक्रीज हो जाएगा। 30 मार्च का दिन कहता है क्रिएटिविटी से भरा हुआ दिन है। आपका मन क्रिएटिविटी से ओतप्रोत रहेगा और आप अपने मन में जो कुछ भी क्रिएटिविटी सोचते हैं उसे अगर आप अमल में लाएं तो सफलता मिलेगी। ये दिन आपके हिसाब से चलेगा। आप पॉजिटिव सोचेंगे दिन पॉजिटिव, निगेटिव सोचेंगे दिन निगेटिव हो जाएगा, न्यूट्रल सोचेंगे तो दिन न्यूट्रल भी हो जाएगा। तो अपनी सोच को कंट्रोल में रखिए और इस दिन का पूरा सपोर्ट, आनंद, जो कुछ भी आप कहें वो ले लीजिए। हालांकि 80% का सपोर्ट है, लेकिन आपके हिसाब से ही घूमेगा।
और हाँ, किसी कार्य में अगर आप पिछले कुछ समय से उलझे हैं, लगे हुए हैं, तो उसमें भी आशातीत सफलता 30 तारीख को मिल जाएगी। 31 मार्च कहता है कि आप एक योजना बनाने की दृष्टिकोण में अपने में काफ़ी ज़्यादा उलझन महसूस कर सकते हैं कि इस योजना को बनाया जाए या नहीं बनाया जाए, और असल में आपको योजना बना लेनी चाहिए। योजना थोड़ी दूर की कौड़ी हो सकती है, तो कोई बात नहीं, थोड़ा देर में ही सफलता सही, लेकिन अंततः मिल जाएगी। बस इस बात को आपको समझना है कि आपको कंसिस्टेंट अपने आप को पोजीशन पर बनाए रखना है, क्योंकि आपकी कंसिस्टेंसी में ही आपकी सफलता निहित है। द्विपक्षीय मामले आपके फेवर में रहेंगे। Relation, education, social image, business, job, property, इन सभी मामलों में ये दिन 80% सपोर्ट दे रहा है। तो वृश्चिक राशि, ये था आपका राशिफल 25 से 31 मार्च तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो धनुराशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। धनुराशि आपके लिए 25 मार्च का जो दिन है अच्छा और प्रॉस्पेरिटी और वैभव का रहेगा। परिवार के साथ अच्छा सामंजस्य और तालमेल बना रहेगा। परिवार में आपकी पकड़ मजबूत होगी और आप अपने फैमिली के साथ अच्छा समय बिताएंगे। एक कार्य योजना पूरी हो जाए इसकी पॉसिबिलिटी बनी है। सिचुएशंस आपके फेवर में रहेंगी। सोच विचार करके अकॉर्डिंगली भविष्य के प्रति आप एक विचार बनाते हैं, एक योजना बनाते हैं, तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। अदरवाइज चीज़ें आपके पक्ष में बनी हैं, किसी प्रकार का नुकसान नहीं दिख रहा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन पूरा सपोर्ट दे रहा है। 26 मार्च का दिन कहता है भविष्य के प्रति एक योजना ऐसी बनाइए जो आपको इकोनॉमिकली स्ट्रांग कर दे, और इस दिन उस योजना को बनाने के लिए सर्वोत्तम दिन है। तो इस तरह से इस दिन का इस्तेमाल करें, यूटिलाइजेशन करें। ये दिन आपको अपने आप में और ग्रो करने में मदद करेगा। अगर आप अपने भीतर थोड़ा झांकते हैं तो आपको समझ में आएगा कि आप काफ़ी कैपेबल हैं और ऑब्जर्वर भी हैं सिचुएशंस को मैनेज करने में। तो इस चीज़ को करिए। हालांकि ये दिन आपको व्यापारिक आर्थिक मामलों में सफलता दिखाता है और प्रॉस्पेरिटी की ओर बढ़ने में आपको सपोर्ट भी करता है। लाइफ के सभी एस्पेक्ट पर सपोर्ट सिस्टम 100% बना है। 27 तारीख कहता है मन पर अगर काफ़ी सारा प्रेशर है तो उसे उतारने की ज़रूरत है। अगर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपने अपने ऊपर ले ली हैं तो उसे भी थोड़ा कम करने की ज़रूरत है। हालांकि वो अलग बात है कि आप अपने रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरा कर ले जाएंगे, लेकिन थोड़ा रिलीज़ करिए। ये दिन आ, एक ऐसा दिन है जब आप किसी प्रकार की नकारात्मकता में नहीं होंगे, लेकिन कई ऐसे मामले हैं जिनकी वजह से मन सकारात्मक नहीं हो पाएगा, तो उस चीज़ पर ध्यान देना है और उसको मोड़ने की कोशिश करनी है। लोगों को समझाने की बजाय अपने आप को समझाइए, अपने आप में परिवर्तन लाइए, उसका एडिशनल बेनिफिट आपको मिलेगा। एक भविष्य की योजना बनाते हैं और उस पर भविष्य में काम करते हैं तो सफलता भी मिलेगी। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में यह दिन पूरा सपोर्ट बनाए है।
अट्ठाईस तारीख कहता है कि आप ये समझें कि क्या आपके लिए उचित है और क्या आपके लिए अनुचित है। दूसरों के लिए क्या उचित और अनुचित उसकी परवाह मत करें और अपने लिए जो उचित अनुचित है उसकी परवाह पर ज़्यादा जाएं और अकॉर्डिंगली सिर्फ अपने बेनिफिट में अगर आप इस दिन काम करते हैं तो सफलता मिलेगी, और अगर आप दूसरों के चक्कर में रहते हैं तो बहुत बुरी तरह उलझेंगे और नुकसान हो जाएगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में तीस परसेंट का सपोर्ट बना है, इसे इंक्रीज किया जा सकता है अगर आप अपने ऊपर काम करते हैं तो। उनतीस मार्च का दिन कहता है कि आप काफ़ी पैशनेट रहेंगे, मन आपका उत्साह और उमंग से भरा होगा और आप जल्दी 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 रिजल्ट को अपने पक्ष में चाहेंगे, जो आपके लिए कतई ठीक नहीं। इसलिए होशियार रहें, सावधान रहें और परिस्थितियों को पनपने में, डेवलप होने में जो समय नेसेसरी लगना है उसे लगने दें। यही आपके लिए सफलता की चाबी होगी। इंतजार, धैर्य आपको ज़रूर अपनाना चाहिए क्योंकि इसी से आप सफल होंगे। दूसरे लोग हालांकि आपको मैनिपुलेट कर सकते हैं, इसलिए होशियार रहिएगा और इसीलिए सोशल इमेज पर दिक्कत आ सकती है। बाकी लाइफ के सभी एस्पेक्ट में सपोर्ट सिस्टम पूरा है। तीस मार्च का दिन कहता है ईश्वर की कृपा और अनुकंपा आप पर बनी है। पॉइंट वन। पॉइंट टू, द्विपक्षीय मामले आपके फेवर में। पॉइंट थ्री, आपके रिलेशंस जो पर्सनल हैं, प्रेमी प्रेमिका या जीवन साथी के साथ, उसमें और इंप्रूवमेंट आ जाएगी। आप तीसरे लोगों के इंटरफियर को बिल्कुल भी आने न दें, इस बात का ध्यान रखें। और आप जिन भी कार्यों को कर रहे हैं बस रूटीन वाइज चीज़ों को मैनेज करिए। हर कार्य को करने के कुछ नैतिक नियम होते हैं। नैतिक नियम, आपके नियम अलग हैं, नैतिक नियम भी होते हैं, इसको समझिए। नैतिकता पूर्वक अपने नियमों का पालन करके कार्य को करते रहेंगे, पूरी सफलता मिलेगी। नैतिकता से हटेंगे, असफलता आ जाएगी। यह दिन हालांकि सपोर्ट करता है पूरा पूरा सिक्सटी परसेंट, लेकिन इसको सिक्सटी से हंड्रेड परसेंट के बीच के रेशियो में रखना उचित होगा। इकतीस मार्च का दिन कहता है ट्रायंगुलर सिचुएशन आपके फेवर में है अगर आप किसी तरह के एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में नहीं हैं, और अगर एक एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है तो आपको चिंतित होने की ज़रूरत है। इस दिन आपके द्वारा किए गए प्रयासों में सफलता मिलेगी। थोड़ा सा मामला ऐसा होगा जहां पर आपका मन कई बार उचट जाएगा, इस वजह से भविष्य की योजना बनाइए। अगले दो साल, पाँच साल, सात साल की योजना बनाइए। एक बड़े टारगेट को अचीव करने के लिए कोशिश करिए, मतलब प्लान करिए, और भविष्य में उस बड़े टारगेट के स्पैन के अंदर छोटे-छोटे टारगेट्स भी बना सकते हैं। ठीक है, जैसे बड़ी कंपनीज बनाती है ना, उनका एक साल भर का टारगेट होता है और एक तिमाही तिमाही का होता है कि तीन तीन महीने का टारगेट ये है, साल भर वाला ये है, तो ऐसे कर लीजिएगा। और इस तरह करेंगे तो सफलता आशातीत मिलेगी। Relation, education, social image, business, job, property, सभी मामलों में सेवेंटी परसेंट का सपोर्ट बना है। तो धनु राशि, ये था आपका राशिफल 25 से 31 मार्च तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye.
हेलो मकर राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। मकर राशि आपके लिए 25 मार्च का दिन काफ़ी आनंद अतिरेक रहेगा, ठीक ठाक रहेगा, अच्छा रहेगा, ईश्वर की कृपा आप पे बनी रहेगी। कई सारे मामले आपके ऑटो मैनेज होते चले जाएंगे, जिसका आपको बेनिफिट उठाने में बेनिफिट मिल जाएगा, आप बेनिफिट उठा सकते हैं। इस दिन आपको चाहिए कि आप लोगों के बारे में पहले से कोई परसेप्शन ना बनाएं, पहले ऑब्जर्व करें, समझें सिचुएशन को, फिर लोगों के बारे में अपनी धारणा बनाएं। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन 25% का सपोर्ट दे रहा है। 26 तारीख एक ऐसा दिन है जो कहता है चैलेंजेस आपका इंतजार कर रहे होंगे। इन चैलेंजेस से भागना नहीं है, इनका स्वीकार करिए, सामना करिए और इन्हें मैनेज करने की कोशिश करिए। अकॉर्डिंगली चीज़ें आपके फेवर में आ जाएंगी, आप इंकरेज्ड हो जाएंगे, कॉन्फिडेंट हो जाएंगे और आप सिचुएशन को मैनेज करने की मुद्रा में आ जाएंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में यह दिन पूरा सपोर्ट बनाए है। 27 तारीख थोड़ा न्यूट्रल दिन है, आ, इस वजह से आप थोड़ा इंट्रोवर्ट रहेंगे। ये कोई सपोर्ट नहीं करता पॉजिटिव निगेटिव कहीं पर भी, लेकिन ये एक ऐसा दिन है जो आपके अंतर्ज्ञान को या अंतर्मन को प्रकाशित कर सकता है। इस दिन आप थोड़ा अंतर्मुखी रहें, अपने साथ स्व साक्षात्कार करें, सेल्फ इंटरव्यू करें, सेल्फ एनालिसिसमेंट करें। अगर ऐसा करते हैं तो आप अपना ही मार्गदर्शन करने में कामयाब हो जाएंगे और आपके जीवन की जिस भी पॉइंट पर आपको दुविधा हो रही है उसका सॉल्यूशन इस दिन मिल जाएगा। 28 तारीख आपको कहता है कि आप सिर्फ इमेजिनेशन की दुनिया में ना खोएं, बल्कि वास्तविकता के धरातल पर भी आएं। ठान लें कि क्या करना, क्या अचीव करना है और जो ठानते हैं उसे ही करने की कोशिश करें, अन्यथा ये इमेजिनेशन खत्म नहीं होगी और इमेजिनेशन कुछ देगी भी नहीं। इसलिए फिजिकल वर्ल्ड में कुछ काम करें और टारगेट करके काम करें। अगर आप ध्यान नहीं भटकाते तो सफलता प्राप्त करने की संभावना 70% से 100%, और अगर आप ध्यान भटकाते हैं तो फिर अब आप देखिए ना कैसे भटकता है। 29 मार्च ये एक ऐसा दिन है जो आपको कहता है कि पहली चीज़ बिजनेस से रिलेटेड, जॉब से रिलेटेड मामलों में आपके निर्णय सही होंगे और आप सही दिशा में अपने को रखने में कामयाब होंगे। दूसरी चीज़ सोशल वर्ल्ड में यानी सामाजिक दृष्टिकोण से देखें तो आपके पक्ष में चीज़ें रहेंगी, लोग आपको अप्रिशिएट करेंगे, एडमायर करेंगे और आप अपने पक्ष को और मजबूत करने में कामयाब रहेंगे। आपका विचार काफ़ी ब्रॉड होगा, आपके निर्णय काफ़ी सधे हुए होंगे, इस वजह से लोग आपको अप्रिशिएट करेंगे। आप चाहें तो दूसरों को मैनिपुलेट करके भी अपना काम निकाल सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर ऐसा करना चाहिए। ये दिन आपको सपोर्ट करता है लाइफ के सभी एस्पेक्ट पर 100%। 30 मार्च का दिन कहता है कि आप एक एक करके चीज़ों को मैनेज करने की कोशिश करेंगे तो सारी सिचुएशन अकॉर्डिंगली मैनेज होती चली जाएगी और आप अपनी पकड़ में सिचुएशंस को लाने में कामयाब होंगे। ये दिन आपके अनुसार आगे पीछे हो सकता है। मन को पॉजिटिव रखेंगे तो चीज़ें पॉजिटिव रहेंगी, निगेटिव रखेंगे तो चीज़ें निगेटिव रहेंगी। इस बात का खासा ध्यान रखेंगे तो आप अपने अनुसार दिन को मैनेज कर ले जाएंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में 30 तारीख 80 परसेंट सपोर्ट कर रहा है। इकतीस तारीख कहता है आप प्रॉस्पेरिटी की ओर आगे बढ़ेंगे, व्यापारिक मामलों में और ज़्यादा सक्सेसफुल होने की पॉसिबिलिटी, जॉब से रिलेटेड मैटर्स में आपके और डीप जाने और सफल होने की संभावना बनती जाएगी, लेकिन आपको अपने कॉन्फिडेंस लेवल को इम्प्रूव रखने पर भी ध्यान देना होगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो न सिर्फ अपने पारिवारिक मामले, पर्सनल मामले, बल्कि अपने प्रोफेशनल मामलों को भी आसानी से मैनेज करेंगे और चीज़ें आपके पक्ष में मुड़ी रहेंगी। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों पे ये दिन आपको 100 परसेंट का सपोर्ट दे रहा है। तो मकर राशि, ये था आपका राशिफल 25 से लेकर के 31 मार्च तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो कुंभ राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। कुंभ राशि आपके लिए 25 मार्च का जो दिन रहेगा ये कुछ सीखने का दिन है। सीखिए, समझिए, ऑब्जर्व करिए। जरूरी नहीं आप अपने दिल की सारी बात दूसरों को बता दें, जरूरी नहीं आप कुछ ग्रैब कर लें, जरूरी नहीं आप सफल हो जाएं। सफलता की राह पर होना भी बड़ी बात है और सफल होने में समय लगता है, इसको समझने की ज़रूरत है। इसलिए जल्दबाजी इस दिन आपकी दुश्मन होगी और धैर्य आपका दोस्त। तो अगर आप धैर्य का पालन करते हैं, सिचुएशन को मूव करने का समय देते हैं, तो सफलता आपकी है लगभग 90 परसेंट तक, यानी आप सफलता की राह पर आगे बढ़ते जाएंगे और अन्यथा 10 परसेंट का सपोर्ट है लाइफ के सभी एस्पेक्ट पर। 26 मार्च का दिन कहता है कि दूसरों के साथ अपने मामलों को साझा करने में समझदारी दिखाने की ज़रूरत है। कई बार हम आंखें बंद करके काम कर रहे होते हैं, वो नहीं करना। आंखें बंद करके न लोगों पर विश्वास करना है, न उनका भला करना है। आंखें खोल कर करिए, जानते रहिए आप कितना कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, किसके लिए कर रहे हैं। दूसरी चीज़, अगर आपको ज़रूरत नहीं है, बिना वजह अपने आपके ऊपर आर्थिक बोझ ना बढ़ाएं। यहाँ पर किसी भी चीज़ से रिलेट करके नहीं बता रहा हूँ। आर्थिक बोझ कई तरह के हो सकते हैं। कर्ज का बढ़ना भी आर्थिक बोझ है, ज़रूरत से ज़्यादा पैसे का होना भी आर्थिक बोझ है, पैसे का ना होना भी आर्थिक बोझ है। तो कुछ भी हो सकता है, वो हर पर्सन अपने हिसाब से उसको मैनेज करेंगे। और यहाँ इस बात को ध्यान रखें कि अगर आप दूसरों की मदद कर सकते हैं तो करिए, और उन मामलों में जहाँ अभी आप मदद करने लायक नहीं हैं वहाँ पीछे रहिए, कोई नुकसान या पाप आपको नहीं होगा। बाकी उधार लेने और देने से बचिएगा, मदद करने की छूट है, उधार लेन देन से बचिएगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों पे 60 परसेंट का सपोर्ट बना है। 27 तारीख कहता है आपको आपके मार्ग में बाधाएं दिखेंगी, समस्याएं दिखेंगी। उन समस्याओं के साथ ही साथ आप अपने लव्ड वंस के साथ में, जिनसे आपको प्यार है, लगाव है, उनके साथ आपको आगे बढ़ना भी है, तो फिर आप दुविधा की स्थिति में फंसेंगे। समस्याएं अपनी जगह, आप अपनी जगह, आगे बढ़ते जाइए। कई बार आपको चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, आपको लगेगा कि हम सही मार्ग पर हैं, लेकिन आपको चीज़ें ऑब्जर्व में नहीं आएंगी। अपने दिल की सुनिए, दिमाग की मत सुनिए, क्योंकि दिल की सुन करके ही इस दिन आपको तरक्की और सफलता मिलेगी। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों पे कुंभ राशि 27 तारीख 60 परसेंट का सपोर्ट दे रहा है। 28 मार्च का दिन कहता है आप इन्वेस्टमेंट के लिए अपने आप को और इम्प्रूवली या पॉजिटिवली यूज़ करें, इसका आपको बेनिफिट मिलेगा। पैसों को, पैसों का निवेश कहाँ करना है, कितना करना है, इस पर आप अपने विवेक और अपने विचार से काम करेंगे तो सफलता मिलेगी। इन चीज़ों के अलावा आपको एक सुखद समाचार मिल सकता है जो आपकी पोजीशन को और इम्प्रूव करे और पास्ट में किए गए कार्यों का प्रतिफल इस समय जो मिलेगा वो आपको, आपके मन को प्रफुल्लित कर देगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में ये दिन लगभग 90 परसेंट सपोर्ट कर रहा है। 29 मार्च का दिन कहता है कि ये दिन आपके पूरे कंट्रोल में आ जाएगा। आप सिचुएशन को जैसे चाहोगे वैसे मैनिपुलेट या मोड़ पाओगे, मैनिपुलेट कर पाओगे या मोड़ पाओगे। इस दिन आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आप एक परिवर्तन को ला सकते हैं। परिवर्तन अगर आपको अपने में लाना है तो उसे करिए, दूसरों में लाना है तो उसे करिए, सिचुएशन को बदलना है तो उसे भी परिवर्तित करने के लिए संघर्ष करिए, प्रयास करिए, कर्म करिए और चीज़ें आपके अकॉर्डिंग बदलेंगी। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में यह दिन 100 परसेंट का सपोर्ट दे रहा है। तीस तारीख एक अच्छा दिन नहीं है, चीज़ें आपके पक्ष में नहीं दिखती, इस वजह से आपको पैनिक होकर निर्णय नहीं लेना चाहिए क्योंकि पैनिक डिसीजन अगले दिन आपको प्रॉब्लम में डाल देंगे। यहाँ पर अगला दिन है जो कि पॉजिटिव है, तो इस बात का ध्यान रखें कि छोटा सा एक परिवर्तन तीस तारीख को आपके जीवन में आएगा, जिस परिवर्तन के साथ आपके जीवन की दिशा के बदलने के संकेत हैं और इसके साथ अगर आप कनेक्ट नहीं होते हैं तो फिर वो परिवर्तन जो आपको बेनिफिशियरी हो सकता था, फायदा दे सकता था, नहीं दे पाएगा। तो इसका ध्यान रखना है। परिवर्तन थोड़ा दुखद हो सकता है या आपको अच्छा ना लगे ऐसा भी हो सकता है। जो होगा उसे होने दीजिए, ग्रेसफुली उसे एक्सेप्ट करिए। तीस तारीख एक भी परसेंट का सपोर्ट नहीं देता लाइफ के किसी भी एस्पेक्ट पर, इसलिए केवल अपने रूटीन वर्क पर बने रहें। इकतीस मार्च का दिन ट्रायंगुलर सिचुएशंस में चीज़ों को आपके पक्ष में लाता है और कहता है बिजनेस पार्टनर्स के साथ डीलिंग में, परिवार के साथ डीलिंग में, मित्रों के साथ डीलिंग में आपका पलड़ा भारी हो जाए, इसकी संभावना है। दूर की थोड़ी योजना बनाइए, उस पर काम करिए, सफलता आपको मिल जाएगी। इस दिन आपकी योजना के अकॉर्डिंग आपके काम करने की देर है बस और सफलता आपको मिलती जाएगी। किसी नए काम को शुरू करने के लिए भी दिन बढ़िया है और अपने आप को और ज़्यादा पीसफुली किसी मामले में लगाने के लिए भी दिन बढ़िया है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में कुंभ राशि ये 31 मार्च आपके लिए 70 परसेंट का सपोर्ट कर रहा है। तो कुंभ राशि ये थी आपकी आज की reading, यानी आपका राशिफल 25 से लेकर 31 मार्च तक का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye.
हेलो मीन राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। मीन राशि आपके लिए 25 मार्च का जो दिन रहेगा ये एक असुविधाजनक दिन रहेगा। धोखा मिल सकता है, दूसरों की मनगढ़ंत बातों में आकर के आपको और नुकसान हो सकता है, इसलिए थोड़ा होशियार और सावधान रहिए। जल्दबाजी बिल्कुल भी मत करिए, सोच समझकर फैसला लीजिए। और अगर आपको लगता है किसी सिचुएशन या मामले में आप इन्वॉल्व होकर फंस गए हैं तो ये फंसना भी आपकी अपनी गलती का नतीजा है, इसलिए निकलने की चाबी आपके पास होगी। ऑब्जर्व करिए और सोचिए मैं खुद को कैसे निकालूं, कोई हेल्प की ज़रूरत नहीं है, स्वयं को ही निकाल पाएंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी मामलों में हालांकि ये दिन थोड़ा निगेटिव है, 20% का सपोर्ट कर रहा है। 26 मार्च का दिन कहता है कि आपका मन शांत रहेगा। हो सकता है आपके जीवन में 75 प्रॉब्लम चल रही हो, जिसको कहते हैं ना प्रॉब्लम तो बहुत सारे, लेकिन इस दिन पता नहीं क्यों मन आपका थोड़ा शांत रहेगा। बीच में मन आपका स्थिर और शांत रहेगा। इस सिचुएशन को एंजॉय करिए, सोच विचार में लगाइए। आपको अपनी उपलब्धियों पर गर्व होगा। आप अपने भविष्य, अपने बीते हुए कल को याद करके, देख करके भविष्य के लिए नई आशाओं और उम्मीदों से भर जाओगे और इस वजह से आपको भविष्य की योजना इस दिन बनानी चाहिए। 26 तारीख को 90% का सपोर्ट बना है लाइफ के सभी एस्पेक्ट पर। भविष्य की योजना बनाते हैं तो उसमें सफल होंगे। 27 तारीख कहता है नए काम को शुरू कर सकते हैं, किसी व्यापारिक मामलों में भी अपने को इन्वॉल्व कर सकते हैं, नई जॉब शुरू कर सकते हैं या किसी भी तरह के नए काम को स्टार्ट किया जा सकता है। इस दिन आपके द्वारा शुरू किए गए कार्यों में ईश्वर की कृपा और अनुकंपा भी शामिल होगी, जिससे आपके कार्य में आपको सफलता जल्दी मिले। इस दिन आप चीज़ों को अपने पक्ष में मोड़े रखने में कामयाब होंगे और अपने को एक स्टेप ऊपर ले जाने की दिशा में कर रहे प्रयासों में सफल होंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में यह दिन 90% सपोर्ट देता है। 28 तारीख एक इनसिक्योर फीलिंग को दिखाता है, जहां आप अपने आप को बचाना चाहेंगे क्योंकि चीज़ें आपके पक्ष में नहीं हैं। और जब ऐसी सिचुएशन है जहां चीज़ें आपके पक्ष में नहीं है, वहां दूसरों के बारे में नहीं, सिर्फ अपने बारे में सोचिए और अपने आप को सेव करने की सेव करने की कोशिश करिए। तो ऐसी परिस्थिति में आप जब सिर्फ अपने बारे में सेंट्रलाइज होकर फोकस करेंगे तो आपको सिचुएशन से ओवरकम करने का रास्ता मिल जाएगा। अन्यथा अगर आप सबके बारे में सोच रहे होंगे तो मन में बहुत सारे विचार होंगे जिनमें आप क्लैरिफिकेशन बिल्कुल नहीं पाएंगे। नए काम को मत शुरू करिए, जो रूटीन वर्क आपका है बस उसी पर बने रहिए। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में यह दिन 20% सपोर्ट दे रहा है। 29 मार्च का दिन कहता है समझ तो बहुत कुछ है, जानते तो बहुत कुछ हैं, सब कुछ आपको पता है, लेकिन आप काम नहीं करेंगे। सब आपको पता होगा क्या करना है, कितना करना है, कैसे करना है, कब करना है, लेकिन आप एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। अब आप जब एग्जीक्यूट नहीं करेंगे तो फिर इसका दोषी आप ही होंगे। तो इसलिए स्वयं पर ध्यान दें, स्वयं पर विचार करें।
मन हालांकि आपका 29 मार्च को काफ़ी रूड हो सकता है, गुस्सैला स्वभाव आपका हो सकता है। इस गुस्सैले स्वभाव को अगर दूसरों को दिखाया जाए, दुनिया को दिखाया जाए, तो उसका आपको नेगेटिव इफेक्ट मिलेगा, पॉजिटिव नहीं मिलेगा। इसलिए शांत बने रहने की प्रैक्टिस या दिखावा जरूर करें। ये दिन सपोर्ट करता तो 100% है, लेकिन आपकी टाल मटोल की आदत या गलती के कारण इस दिन का बेनिफिट आप नहीं ले पाओगे। अब ये मैंने आपको नेगेटिव बता दिया, इसलिए बेनिफिट लेने की कोशिश कर लेना। 30 मार्च कहता है ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी और आप जितने अच्छे इंसान बने रहेंगे उतना पॉजिटिविटी आपके ऊपर आती रहेगी। लोगों को आप मैनिपुलेट भी कर सकते हैं इस पॉजिटिविटी के साथ में, पॉजिटिव मैनिपुलेशन, निगेटिव नहीं। और लोग आपका भला भी करेंगे, आपको बेनिफिट भी देंगे। इस दिन आपके द्वारा किए गए प्रयासों में आपको सफलता मिलेगी। कुछ धार्मिक कार्य करना चाहते हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी। अपने आप को एक पोजीशन पर पहुंचाना चाहते हैं तो उसमें भी आपको सफलता मिलेगी। बस ईगो को डाउन रखिएगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में यह दिन 100% सपोर्ट कर रहा है। 31 मार्च का दिन कहता है आपकी सोशल इमेज और वैल्यू और ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगी। आपके द्वारा किए गए प्रयासों में और सफलता मिलेगी। आप कई मामलों में अपने आप को इतना सक्षम पाएंगे कि आप सही निर्णय लेकर के आगे बढ़ पाएं। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में आपको 100% का सपोर्ट देता है, लेकिन आपको ध्यान रखना चाहिए कि आप धैर्य का परिचय दें और जल्दबाजी ना करें। तो मीन राशि, ये था आपका राशिफल 25 से 31 मार्च तक का। और चूंकि आप राशि चक्र की आखिरी राशि हैं तो आपके साथ ये राशिफल यहीं पर समाप्त हुए। आज का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye.